दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस क्या इस बार करेगी पलटवार? जी हां दोस्तों, पिछली बार के लगातार आठ हार को भुलाकर पलटवार के साथ मैदान पर उतरने की कोशिश मुंबई इंडियंस की टीम करेगी। इस बार मुंबई इंडियंस की टीम बड़े बदलाव के साथ छठी बार आईपीएल पर कब्जा करने के लिए खेलेगी। तो आखिरकार पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस की टीम की प्लेइंग इलेवन में इस बार कौन से बड़े बदलाव होंगे यह तो आपको बताएंगे ही, साथ ही साथ मुंबई इंडियंस की पूरी की पूरी संभावित प्लेइंग इलेवन के बारे में भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा, ईशान किशन और सूर्यकुमार यादव में से कौन है खतरनाक खिलाड़ी? इस बात का जवाब हमें नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, IPL 2023 की उल्टी गिनती प्रारंभ हो चुकी है, जहां पर आईपीएल के लिए सभी टीमों ने अपनी तैयारियों को तेज कर दिया है। इस दौरान भारतीय टीम के खिलाड़ियों के लिए अलग वर्कलोड तैयार किया गया है, जहां पर इस आईपीएल के लिए सभी खिलाड़ी पूरे तरीके से तैयार हो जाएंगे। ऐसे में IPL 2023 का पहला मुकाबला इकतीस मार्च से होने वाला है, जहां पर पहला मुकाबला चेन्नई और गुजरात के बीच होने वाला है, जहां पर पिछली बार डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात पहले मुकाबले को खेलने के लिए उतरेगी। लेकिन इसी बीच मुंबई इंडियंस भी पूरे तरीके से तैयार है, जहां पर मुंबई इंडियंस अपने पिछले साल के प्रदर्शन को भुलाने की कोशिश करेगी। आपको बता दें, मुंबई इंडियंस की टीम ने पिछले साल अंक तालिका में सबसे नीचे जगह बनाई थी, जहां पर उन्होंने मात्र दो जीत हासिल की। इसके दम पर उन्होंने चार अंक हासिल कर लिए। ऐसे में साल 2023 में मुंबई इंडियंस की टीम रोहित शर्मा की कप्तानी में वापसी करती हुई दिखाई देने वाली है। इस बीच मुंबई इंडियंस का पहला मुकाबला रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ दो अप्रैल को खेला जाने वाला है, जिसके लिए मुंबई इंडियंस की टीम इन बड़े बदलाव के साथ मैदान पर उतरने की कोशिश करेगी। दरअसल मुंबई की तरफ से पारी की शुरुआत रोहित शर्मा और ईशान किशन करते हुए दिखाई देने वाले हैं। आपको बता दें, रोहित शर्मा और ईशान किशन मुंबई के लिए पिछली बार भी पारी की शुरुआत करते हुए आए थे और इस बार भी इन दोनों के दम पर मुंबई इंडियंस की टीम पारी की शुरुआत करती हुई दिखाई देने वाली है। दोनों की तूफानी पारी के दम पर मुंबई इंडियंस की टीम मजबूत शुरुआत के साथ मैदान पर उतरने की मंशा से आती है। दोनों ने मिलकर मुंबई की टीम को कई महत्वपूर्ण मुकाबले अपनी विस्फोटक बल्लेबाजी से जताए थे, लेकिन पिछले साल ईशान किशन का थोड़ा सा भी बेहतर प्रदर्शन देखने को नहीं मिला। ऐसे में ईशान किशन के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी रहने वाली है। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा भी अब की बार आईपीएल में पलटवार करने के लिए पूरे तरीके से तैयार हैं और मुंबई इंडियंस की टीम को जीत के साथ वापसी कराने के लिए पूरे तरीके से बेताब खड़े हैं। ऐसे में मुंबई इंडियंस की टीम इन्हीं सलामी जोड़ी के साथ मैदान पर उतरेगी। इसके अलावा मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए सूर्यकुमार यादव को शामिल किया गया है, जो मुंबई के लिए विस्फोटक बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। जी हाँ, सूर्यकुमार यादव इस समय टी ट्वेंटी के नंबर वन बल्लेबाज हैं। ऐसे में सूर्या की बेहतरीन बल्लेबाजी का फायदा मुंबई इंडियंस की टीम को होगा और मुंबई इंडियंस की टीम मजबूत बल्लेबाजी के साथ मैदान पर उतरने की कोशिश करेगी। हालांकि सूरत चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी प्रारूप को देखते हुए उनके शानदार फॉर्म के कारण उन्हें तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने का मौका मिलेगा। इसके अलावा चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए देवाल्ट ब्रेविस को शामिल किया गया है, जो मुंबई इंडियंस की टीम के लिए विस्फोटक बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। इनको छोटा एबी डिविलियर्स के तौर पर भी पहचाना जाता है। इन्होंने पिछली बार मुंबई इंडियंस के लिए कई महत्वपूर्ण पारी विस्फोटक अंदाज में खेली थी। ऐसे में इसी बल्लेबाजी की चाहत एक बार फिर से मुंबई इंडियंस की टीम को है।
इसके अलावा दोस्तों, मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए टीम डेविड खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं, जो अपनी विस्फोटक बल्लेबाजी से विरोधी टीम को चारों खाने चित्त करते हुए दिखाई देने वाले हैं। इनकी विस्फोटक बल्लेबाजी पिछले साल अंतिम समय पर देखने को मिली थी, लेकिन शुरुआती मुकाबलों में इनको खेलने का मौका नहीं मिला था। ऐसे में अब की बार डेविड को शुरू से खेलने का मौका मिल सकता है। इसके अलावा इनका साथ देने के लिए तिलक वर्मा खेलते हुए दिखाई देंगे, जिन्होंने पिछले साल मुंबई इंडियंस की टीम के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए थे। मुंबई इंडियंस की टीम को मध्यक्रम में सिर्फ तिलक वर्मा ने अपनी बल्लेबाजी से संभाल कर रखा था। ऐसे में तिलक वर्मा के ऊपर एक बार फिर से बड़ी उम्मीद है इस बार आईपीएल में। और इसके अलावा उनका साथ देने के लिए ऑलराउंडर ग्रीन को शामिल किया गया है। ऑलराउंडर ग्रीन को मुंबई इंडियंस की टीम ने 17.5 करोड़ रुपए में खरीदा था। ऐसे में उनके इसी तरीके के बेहतरीन प्रदर्शन की उम्मीद एक बार IPL 2023 में की जा रही है। इसके अलावा तीन और खिलाड़ियों के तौर पर गेंदबाज के तौर में जोफ्रा आर्चर को शामिल किया है, जो मुंबई इंडियंस की गेंदबाजी में मुख्य भूमिका निभाते हुए दिखाई देने वाले हैं। मुंबई इंडियंस की तरफ से जोफ्रा आर्चर को पिछली बार भी शामिल किया गया था, लेकिन पिछली बार चोट के चलते इनको खेलने का मौका नहीं मिला था। लेकिन मुंबई इंडियंस की टीम ने इनको रिलीज नहीं किया और इस बार शामिल कर दिया है। ऐसे में जोफ्रा आर्चर के आ जाने से मुंबई इंडियंस की गेंदबाजी काफी ज्यादा मजबूत हो गई है। तो तेज गेंदबाज के तौर पर इन्हीं को शामिल किया जाएगा। इसके अलावा उनका साथ देने के लिए कोई भी तेज गेंदबाज नहीं है। बाकी बचे हुए दो गेंदबाजों के तौर पर फिरकी गेंदबाजों को शामिल किया गया है, जहां पर शौकीन और पीयूष चावला को खेलने का मौका मिलेगा। आपको बता दें, पीयूष चावला अनुभवी फिरकी गेंदबाज हैं, साथ में ऋतिक शौकीन युवा गेंदबाज हैं। दोनों के तालमेल के साथ मुंबई इंडियंस की टीम मैदान पर उतरती हुई दिखाई देगी और एक बार फिर से पलटवार करने के लिए तैयार रहेगी। तो वहीं इस बार मुंबई का पहला मुकाबला बेंगलुरु से है और मुंबई इंडियंस का इतिहास है, वह कभी भी अपना पहला मुकाबला नहीं जीती है। तो वहीं इस बार मुंबई इंडियंस की टीम इस रिकॉर्ड को तोड़ देगी और जीत के साथ आगाज करेगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, मुंबई इंडियंस की टीम इस बार आईपीएल जीत पाएगी कि नहीं? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।